हलो फ्रेंग्स, हिंदी ओडियो बुक में आपका स्वागत है As a man think it, दुनिया वर में सेल्फ एल्प के एक शेतर में बहुती मशूर पुस्तक है अगर हम कहीं कि यह है पुस्तक स्वें को समर्थ बनाना या फिर स्वें को सिद्ध करने के बारे में लिखी गई है तो अतिशोक्ति नहीं होगी यह चोटी सी पुस्तक हमें यह बताने के साथ साथ कि हम महान बन सकते हैं हमें महान बनने में एक टूल की तरह काम करती है सत्य हमें उन सीमों से मुक्त कर सकता है वह हमारे जीवन को बदल सकता है जिन से हम गीरे हुए है सत्यात्त बहुत ही शक्तिशाली होता है जब इसे साधारन भासा में आसान तरीके से पेश किया जाता है जेम चेलन हमें इस पुस्तक के बाध्यम से स्पष्टर रूप से दिखाते हैं कि कैसे हम उस चावी रूपी ज्यान का प्रियोग करके जिस सभलता की हम कल्पना करते हैं उस महांतम सभलता को और उसे प्राप्त करने के तरीकों को खोल सकते हैं इस पुस्तक को साथ अध्यायों में लिखा गया है जो बेहत सुंदर तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं जैसे पहला अध्याय है विचार और चरित्र दूसरा अध्याय परिष्टितियों पर विचार का प्रभाव वे तीसरा अध्याय है शरीर और स्वास्ते बर विचार का प्रभाव इसी तरह से यह लैबत तरीके से आगे बढ़ती है वह आपको विचार शक्ति का पूरा परीचे करवाती है यह पुस्तक आपको यह बताती है कि किस तरह हम अपने विचार रुपी यंत्र का प्रियोग कर सकते हैं जिम्स कहते हैं कि हम वास्तों में वही हैं जो हम सोचते हैं, हमारा चरित्र हमारे विचारों का फल है, आप अपने भाग्या के निर्माता हैं, यह नियम परम सत्य हैं, कि जो खोजेंगे उन्हें मिलेगा, जो दस्तक देंगे, उनके लिए दर्वाजे खुलेंगे, क्योंकि धैरिय, अभ्यास और निरंतर द्रड़ता क माध्यम से ही, आप ज्यान के मंदिर में ताखिल हो सकते हैं, जेम्स आगे कहते हैं, कि आप तब तक परिस्तितियों के द्वारा नियंतरित रहेंगे, जब तक यह सोचते रहेंगे, कि हम बहारी परिस्तितियों से नियंतरित होने वाले हैं, आपने अगर नेपोलियन हिल के द्वारा लिखित पुस्तक Think at Grow Rich पढ़ी है तो आपने महसूस किया होगा कि विचार की शक्ति कितनी महान है विचार की शक्ति के माध्यम से क्या कुछ नहीं किया जा सकता है जेमिस के सुत्रों को और अधिक समझने के लिए हमें इस पुस्तक को भी पढ़ना या इसकी ओडियोबुक सुननी चाहिए यह है पुस्तक मूल रूप से एक कविता मन वह मूल शक्ति है जो हर कारिय को एक सांचे में डालती है और बनाती है के रूप में शुरू होती है बोध मतानुसार शुरूआत में दी गई कविता उस पुस्तक का सार होती है अगर आप उस कविता को समझ लेते हैं तो मान लीजिए आपने उस पुस्तक के सार को समझ लिया है और उसमें दी गई एक ऐसी चाबी को खुज लिया है जो आपकी प्रतीभा, शक्ती और के ताले को खोल सकती है जेम्स एलन द्वारा लिखित पुस्तक एजे मैन थिंकेत का एक उपहर के रूप में आनंद लें यह चोटी सी पुस्तक अपने आप में एक महान खजाना लिये हुए आपके सामने हैं धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम आपका दिन रहे हैं जेम्स एलन का जन्म सन 1864 में इंग्लेंड के लिसेस्टर में हुआ था उनके पिता का देहान उनके बच्पन में ही हो गया था जिससे उन पर वे उनके परिवार पर मुश्किलों का पहाड सा तूट पड़ा था एसी परिस्तितियों में उन्हें मात्र 15 साल की आयू को कॉंट्रेक्टर्स के माध्यम से भी किया अपनी पहली पुस्तक प्रों पावर्टी टू पावर पूरी करने के बाद वे इंफ्राकॉम जो के इंग्लेंड का दक्षनी पस्चिम तट है वहां परा कर बसके थे जेम्स वहां अपनी मृत्यू परियंत साल 1912 तक रहे जेम् यह पुस्तक विचार की शक्ति पर एक निबंद नहीं है बलकि ध्यान खोज और अनुवह का बहु आयामी फल है यह पुस्तक सभीस्त्रियों और पुरुषों को इस सत्य को खोजने में मदद करने की कुजी है कि वे स्मय खुद के निर्माता हैं वे अपने सुक दुख वे अज्यान अज्यान के मुख्य शिल्पकार उनके खुद के विचार ही होते हैं इनका निर्माता उनका खुद का मन ही होता है जेम्स एलन इलफ्राकों इंग्लेंड अध्याय ए विचार और चरित्र हिंदी ओडियोबुक.com हम वैसे ही हैं जैसा हम अपने मन में सोचते हैं इ जैसे बिना वीज के एक पोधा नहीं उग सकता उसी तरह हमारे विचारों में छिपे हुए बिजों के बिना हमारा कोई भी कर्म उत्मन नहीं हो सकता यह सुत्र उन सभी कर्मों पर भी बिना शर्त लागू होता है जिने हम स्वैप्रेवित या एपुरू योजित या फिर जिने सोच समझकर किया जाता है विचारों का मूल कर्म है और यही हमारे सुकतु का फल है अतहम जो भी फल पाते हैं चाहे वो मीठे हों या कड़वे ये सभी हमारे विचारों का ही परिणाम होते हैं हम आज जो भी हैं वह है सब हमारे मन में उत्पन होने वाले विचारों के द्वारा रचित और निर्मित हैं यदि हम अपने मन में अज्ञान से ओध प्रोध बुरे विचारों को पनपने देते हैं और सदा उने ही पालते रहते हैं तो हम अपनी ओर दुख होए दर्द को ही आकरशित कर रहे हैं और जल्द ही हम दुख से गिरे होंगे जो हमारे बुरे विचारों का ही परिणाम होगा इसके विप्रीत यदि हमारे मन में हम स्वस्थ और हिट कर विचार रखेंगे तो आनन्द और सुख हमारा उसी तरह पीछा करेंगे जैसे धूप में परचाई हमारा पीछा करती है पूरुस और श्त्री किसी नियम के द्वारा कोशल से रची रचना नहीं है बल्कि ये तो एक उन्नत्ती है विचारों का जितना प्रभाव पूर्ण और द्रड़ परलोग में है उतना ही प्रभाव इस भोतिक जगत में भी है एक महान और इस्वर्य चरित्र कोई संयोग से नहीं उत्पन होता बल्कि वह लगातार सही इस्वर्य विचार सोचने और उनसे लगातार संबन बनाई रखने से संभव है इसी प्रकिरिया के द्वारा नीच और पशुब्रती वाले मनुश्य लगातार पोशित किये जा रहे हैं जो दूस्टवे ग्रनित विचारों का ही परिनाम है हम खुद के विचारों के द्वारा ही अच्छे या बुरे इंसान बनते हैं हमेशा हम अपने विचारों की शस्तर साला में उन शस्तरों का संधान करते रहते हैं जिनका प्रियोग हम हमेशा अपने नाश के लिए करते रहते हैं हम उन उपकरणों को भी बनाते रहते हैं जिनके द्वारा हम अपने जीवन को सुखत, आनंद में और शान्ती में बनाते हैं, वे साथ ही साथ समाज को भी इसका लाब देते हैं, हम सही विचारों के चुनाव से वे उनके सच्चे प्रियोग के द्वारा दिव्यता और पूर्णता तक उठ सकते हैं, गलत या बुरे व हम स्वे होते हैं, इस युग की सबसे उर्जावान, ताकतवर, विश्वास से भरा हुआ दिव्य वचन और दिल को शुक देने वाला आत्मा से संबंदित यह सत्य है कि तुम अपने विचारों के मालिक, चरित्र को डालने वाले, अपनी परिस्थिती, वातावर्ण और उनरुत्थान की शक्ती है, जिसके द्वारा तुम खुद को वो बनाते हो, जो बनाना चाहते हो, हर परिस्थिती को नियंतरित करने की चावी तुम्हारे हातों में है, तुम अपने हर हाल के स्वामी होते हो, यहां तक कि अपनी सबसे कमजोर और दुराचारी परिस्थिती के मालिक भी तुम खुदी होते हो उस समय तुमें कमजोर और बेकार मुर्ख घर के मालिक होते हो जो अपने परिवार को गलत धंग से चला रहा होता है जब तुम अपनी इस दशा के बारे में सोचते हो और उस सुत्र को जिससे तुमारा आस्तित्व है को अपनी पूरी ताकत लगा कर ढूंडते हो तब तुम एक पुद्धिमान स्वामी के नजरिये से अपनी सभी शक्तियों को बुद्धि मता पूर्वक निर्देशित करते हो और अपने विचारों को एक सुखद फलदाई रूप देने लगते हो इसे ही एक बुद्धिमान वे जागरुक मालिक कहते हैं जो अपने विचारों के नियमों को खोज कर अपने जीवन को सही दिशा देता है इस प्रकार खोज प्रयोग आत्म विशलेशन और अनुबहों के द्वारा अपने विचारों के सुख्त्र खोज कर आप भी एक बहतरिन मालिक बन सकते हैं आप जानते हैं कि सोने और हीरे को खोजने के लिए गहन खनन करनी पड़ती है इसी तरह तुम अपनी आत्मा की खान में गहराख हो दोगे तभी अपने अस्तितों से जुड़े हर सत्य जान पाओगे यदि तुम अपने विचारों को देखो नियंतरित करो और उन्हें बदलते हो और दूसरों वै अपने जी बदलाओं को भी स्वें के बारे में आई बदलाओं के बारे में जानने के लिए प्रियोग करो जिससे समझ बुद्धी और शक्ति जो तुमें प्राप्त हो रही है उसे महसूस करो फिर तुम शायद बिना चुके इस सत्य को सिद्ध कर सकते हो कि तुम अपने चरित्र को ब अवश्य मिलेगा जो दस्तक देंगे उनके लिए दर्वाजे अवश्य खुलेंगे क्योंकि द्रडता धैर्य और अभ्यास के द्वारा ही तुम ज्यान के उज्वल मंदिर में प्रवेश कर सकते हो धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक.com आपका दिन शुब हो हिंदी ओडियो उसे लापरवाई से अपने आप बढ़ने दे सकते हैं परंतु उसे चाहे जोता जाए या उसे खाली छोड़ा जाए या उसकी उपेक्षा की जाए उसमें कुछने कुछ उगेगा जरूर या कहें कुछने कुछ फलिभूत अवश्य होगा अगर उसमें कोई वीज नहीं ब कालता रहता है और उसमें वोही फल फूल और पेड़ पोदे आदी लगाते हैं जिसकी माली को चाह होती है या कहें आवशकता होती है हमें भी अपने मन रूपी बगीचे को एक माली की तरह लगाता देखबाल करते रहना चाहिए एशुद बेकार अनावशक और अनुचित प्रकार से देखबाल करते रहना चाहिए इस प्रकिरिया का पालन करते हुए उसित समय वधी में आप जान पाओगे कि आप ही अपनी आत्मा के प्रमुक माली और रक्षक हो आप ही अपने जीवन के निर्देशक हो आप ही अपने अंदर विचारों के नियमों को प्रकट कर पाते हो, आप ये हमेशा बढ़ती सत्यता से यह भी समझ पाते हो कि कैसे आपके विचार की शक्तियां और मन के अन्य गटक आपके सच्चे चरित्र, सकारात्मक परिस्टितियां और उज्वल भागय का निर्मान करने के काम में लगे हुए हैं। विचार और चरित्र एक समान होते हैं क्योंकि माहोल और परिस्टितियों के द्वारा ही चरित्र निर्मित होता है और प्रकट होता है। किसी आवशक पहलू से उस समय के लिए इतना करीब से जुड़ी होई हैं कि वे आपकी प्रगति के लिए आवशक हो आज आप जिस भी स्तिति में हैं वह सब आपकी सत्ता के नियमों के कारण ही हैं आपको इस जगे आपके विचार ही लेकर आई हैं आपके जीवन की सरंचना म संयोग नाम की कोई चीज नहीं है जो भी है वह उस नियम का ही परिणाम है जो अचूक है यह बात उनके लिए उतनी ही सही है जो अपनी परिस्तितियों के साथ तालमेल में कमी का अनुभव करते हैं जितना कि उनके लिए जिने लगता है कि वे परिस्तितियों से संतोष्ट हैं एक प्रगतिशील और जागरुक सत्ता के रूप में आप जहां पर हो वहां इसलिए हो कि आप उससे सीख कर आगे बढ़ सको जैसे आप परिस्तिति में नहित अध्यात्मिक शिक्षन को सीख लेते हो वहें निकल जाती है और दूसरी परिस्तितियों जगे बनाती है जब तक आप यह विश्वास करते रहोगे कि आप बाहरी परिस्तितियों द्वारा प्रभावित प्राणी हो तब तक आप परिस्तितियों की मार खाते रहोगे लेकिन जब आपको यह अनुभव होगा कि आप एक रचनात्मक शक्ति हो और उस छिपी होई भूमी और बीज जिससे परिस्तितिया पनपती है पर अपना अधिकार जमा सकते हो तब आप सही माइने में अपने खुद के स्वामी बन जाते हो आतम परिक्षन और आतम सैयम का अभ्यास करने वाले सभी लोग यह जानते हैं कि परिस्तितियां विचारों से ही उत्पन होती है उन्होंने यह देखा है कि उनकी परिस्तितियों में फेर बदल उनकी मानसिक स्थिति में फेर बदल से सीधे अनुपात में होता है यह सही है कि जब आप उत्सुपता से अपने विचारों की कम्यों को दूर करने में स्वेय को लगा लेते हो, तब आप बहुत जल्दी प्रगती करते हैं और बहुत सारे परिवर्तनों से जल्दी ही गुजरते हैं। परिष्थितियों का बहारी जगत विचार के आंत्रिक जगत का निर्मान करता है। परिष्थितियों के रूप में उनकी पूर्णता तक पहुंशते हो। उन्नती और आवनती के नियम सब जगे लागू होते हैं। कोई भी व्यक्ति जब आवनती के निचले स्तर पर या जेल जाता है तो परिष्थिति की कुरूरता के कारण नहीं बलकि अपने तुछ विचारों और निमनतम इच्छाओं के द्वारा जाता है। एक सच्चे मन वाला व्यक्ति एक आये कि ही किसी बाहरी शक्ति के दवाव में आकर अपराद से नहीं गिर जाता। उसके मन में आपरादिक सुक्षम विचार गुप्त रूप से पनपरहा होता है। जो आवसर मिलते ही अपने पूरी शक्ति से प्रकट होता है। परिस्थितियां व्यक्ति को नहीं बनाती बलकि उस व्यक्ति का विचार जैसा है उसके लिए वैसी परिस्थिति प्रकट करती है। कि अपने विचारों के स्वामी होने के नाते हम स्वे को बनाते हैं, अपनी परिस्थितियों और वातावर्ण को आकार देते हैं और उसके रचियता भी हम ही होते हैं। हम जो चाहते हैं उसे आकर्षित नहीं करते बलकि हम उसे अपनी और आकर्षित करते हैं जो हम हैं, हमारी महतव कांक्षाई, हमारी पसंद और हमारी इच्छाई कदम कदम पर निश्पल होती रहती हैं, हमारे आंत्रिक विचार और इच्छाई स्वें की खुराक जो चाहे बंदी बनाए गई होते हैं, हमारे स्वें के विचार और कर्म हमारे भग्ये के जेलर हैं। यदि वे तुछ हैं, तो हमें बंदी बनाते हैं, और अगर वे अच्छे हैं, तो हमें मुक्त करते हैं। आपने कभी न कभी यह मैसूस अवश्य किया होगा कि हमें वह नहीं मिलता जिसके हम इच्छा करते हैं या जिसके लिए प्रार्थना करते हैं लेकिन आपको पता है कि हमें वह मिलता है जो हम सही तरीके से कमाते हैं क्योंकि हमारी इच्छाईं और प्रार्थनाईं तभी पूर्ण होती हैं जब वे हमारे विचारों और करम से तालमेल में होती हैं। इस दृष्टिकोंड से देखें तो परिस्तितियों से लड़ने का हमारे जीवन में क्या आर्थ है। इसका सीधा सा अर्थ है कि हम हमेशा बाहरी परभावों से लड़ते रहते हैं। वे साथ ही साथ उसके कारणों को अपने मन में पोशित वे सनक्षित करते रहते हैं। यह कारण या तो जागरुक बुराई या फिर ए जागरुक कमजोरी का रूप धारन कर लेता है। लेकिन चाहे वे है जो कुछ भी हो वे है धारन करने वाले के प्रेतनों को द्रड़ता से रोपता है और किसी हल को खोजने को मजबूर करता है। हम मेंसे ज़्यादातर लोग अपनी परिस्थितियों में सुधार लाना चाहते हैं। परन्तु स्वे में बिल्कुल भी सुधार नहीं लाना चाहते और इसलिए हम बंदन में रहते हैं। यदि हम सच्चे आत्म परिक्षन से मूँ नहीं चिपाएं तो हम कभी भी वह पाने से वंचित नहीं होंगे जो हमारा दिल चाहता है। यह सभी भोतिक विशों के लिए उतना ही सही है जितना की देवी विशों के लिए। यदि हम केवल संपत्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो अपने लक्षे को पाने से पहले हमें अपने महान व्यक्तिकत त्याग करने के लिए तयार होना चाहिए। और हम में से वे शशक्त और शांत जीवन चाहते हैं उनके लिए तो कितना और कुछ करना होगा कुछ लोग जो गरीबी से बाहर निकलना चाहते हैं वे हमेशा इस बात के लिए व्याकुल रहते हैं कि उनके आसपास का माहुल और घरेलू सुक सुष्वधाईं सुधरने चाहिए लेकिन इन परिस्टित्यों को बदलने के लिए कि ये जाने वाले काम से जी चुराते रहते हैं वे मानते हैं कि अपने मालिक जहाँ वे काम करते हैं उसे धोका देते रहते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उन्हें बहुत कम तनक्वा मिलती है इसलिए वे जो कर रहे हैं वह सही है ये लोग इस सादान से मुलबूत सिद्धान को नहीं समझ पा रहे हैं जो कि सची समर्दी का आधार है और नैकेवल अपनी गरीब स्थिती से बाहर निकलने के लिए कुछ अमीर लोग हैं जो पेटूपन की वज़े से लगातार दर्दनाग बिमारियों से ग्रस्त हैं वे इन बिमारियों से चुटकारा पाने के लिए धेर सारा पैसा खर्चतों करना चाहते हैं परन्तु ज्यादा खाने की आदत को बदलने के लिए तयार नहीं है वे ज्या अबस्त जीवन के पहले सिधान को अभी तक नहीं सीखा है कुछ मालिक हैं जो गलत रास्ते से धन कमाकर आमीर और ज्यादा आमीर होना चाहते हैं जिसके लिए वे चालाकी से सही वेतन नहीं देकर ज्यादा काम करवाना चाहते हैं एसे मालिक समर्दी के बिल्कुल योग्य नहीं है जब इनका प्रतिष्टा और सम्रद्धी दोनों ही मामलों में दिवाला निकल जाता है तब ये लोग परिष्टितियों को दोस्त देते रहते हैं लेकिन वे यह नहीं जानना चाहते कि अपनी इस परिष्टिति के वे ही पठखता लेखक हैं ये तीन उधारन मातर इस सत्या को बताने के लिए कहे गए हैं कि लोग अपनी परिष्टितियों को बिना जाने निरंतर उन विचारों और इच्छाओं को प्रोचसाहित कर रहे हैं जो उन अच्छे फल से संभवते तालमेल नहीं खाते हैं जो वे चाहते हैं वे ऐसा करते हुए अच्छे फल को निर निश्पल कर रहे हैं, एसे किस्से कई गुना बढ़ सकते हैं, और निरंतर चल सकते हैं, लेकिन इसकी आवशकता नहीं है, यदि हम द्रड़ निश्चे कर लें, कि हम अपने मन और जीवन में विचार के नियम के करम को खोजेंगे, और जब तक एसा नहीं होगा, तब तक परिश्टितियां फिर भी इतनी जटिल है, विचार इतना गहराई से पैठा है, और व्यक्ति व्यक्ति में परसंता की अवस्ता इतनी भिन है, कि हमारी समस्त आतम दसा, जो हमें पता है, केवल जीवन के बाहरी पहलू के तहर किसी के द्वारा आंकी नहीं जा सकती है, कोई व व्यक्ति कई कारियों में बेइमान हो सकता है, फिर भी खूब संपत्ति हासिल करता है, और इसका आधिकतर मतलब निकाला जाता है, कि कोई व्यक्ति इसलिए ऐसभल होता है, क्योंकि वह इमानदार है, और दूसरा व्यक्ति इसलिए सभल है, कि वह बेइमान है, और यह अनुभव के आधार पर यह निर्नय कलड़ पाना चाता है बैवान व्यक्ति में भी कुछ एकुछ परसंसनियगुण हो सकते हैं जो दूसरों में नहीं है और इमानदार व्यक्ति में कुछ एकुछ दुर्गुण हो सकते हैं चाहे सुक्षम ही क्यों नहीं हो जो दूसरों में नहीं होते हैं इमानदार व्यक्ति अच्छे विचारों और कर्मों के कारण अच्छा फल पाते हैं परन्तो अपने दुर्गुणों के कारण कष्ट का भी अनुवव करते हैं बेईमान व्यक्ति उसी तरह से कष्ट या हर्ष का अनुवव करता है मानव एहम को यह मानना अच्छा लगता है कि व्यक्ति अपने सद्गुणों के कारण कष्ट में होता है परन्तु जब तक हम अपने मन से हर रोगी, कटू और एशुद विचार को निकाल नहीं फेंकते हैं और अपनी आत्मा से हर ऐस्वस्त दाग को साफ नहीं कर देते हैं तब तक हम उस स्थिति में नहीं हो सकते हैं जहां हम यह जान पाएं और गोशित कर पाएं कि हमारा कष्ट हमारे बुरे विचारों के कारण है ने कि हमारे अच्छे गुणों के फलसो रूप है उस परम पूर्णता के पत पर पहुँचने से बहुत पहले हमें अपने जीवन और मन में कारिय शील उस महान नियम का पता चल जाएगा जो पूर्णते न्याई संगत है जो बुरे के बदले अच्छा या अच्छे के बदले बुरा नहीं देगा जब हमें ऐसा ज्यान होता है तब हम यह जान पाते हैं अपने पूर्ण के अज्यान और अंदेपन को देखते हुए कि हमारा जीवन अभी और सदा से ही न्याई संगत रहा है हमारे पूरो के सारे अच्छे या बुरे अनुभव हमारे विक्षित होते हुए फिर भी एविक्षित आत्मा के ही उचित परिनाम है अच्छे विचार और कर्म कभी भी बुरे परिनाम नहीं दे सकते और इसके विप्रित भी इतना ही सही है कि बुरे विचार और कर्म कभी अच्छे सुगत परिनाम नहीं दे सकते हम प्रकरती जगत में इस नियम को पहली बांती जानते हैं और समझते हैं वे इसके अनुसार काम भी करते हैं कि आम के बीच से आम का पेड़ ही उगेगा और बबूल के बीच से केवल बबूल का पेड़ ही उगेगा और वैसे ही फल देगा लेकिन कुछ ही इसे मानसिक वे नैतिक जगत में समझते हैं जबकि हमारे विचारों के मामले में भी यही नियम लागू होता है वहां भी यह उतना ही सहजवे अटल है इसे ने समझने पर हमें परेशानी उठानी पड़ती है और तब ये नियम हमारी इच्छाओं के अनुरूप सहयोग नहीं देते हैं कश्ट वे पीडा गलत दिसा में लगाए गलत विचारों का प्रभाव है यह एक संकेत है कि हमारा अपने आप से अपने अस्तितों के नियम से तालमेल नहीं रहा है कश्ट का एक मात्र और उच्चतम कारिय है शुद्धी करना वह सब जो बेकार और अशुद्ध है उसे जला देना वे जो शुद्ध हैं उनके लिए कश्ट खत्म हो जाते हैं एक बार जब सोने से मेल हट जाता है तो उसे जलाते रहने का कोई मतलब नहीं होता है वे परिस्तितियां जिनका हम क्रपा वै आनंद से सामना करते हैं, वे हमारी मानसिक संगत्ती का नतिजा है। क्रपा, आनंद, मानसिक पवित्तरता ही बहुतिक संपत्ती की अधिक्ता का माप नहीं है। और यह भी नहीं कि बुरे विचार ही एकमात्र कष्ट, क्लेश और दुख ही बहुतिक संपत्ती की कमी का परिमाप है। कुछ लोग दुखी और अमीर होते हैं, कुछ लोग धन्य और अमीर भी होते हैं, पवित्रता और अमीरी तभी जुड़ते हैं, जब धन को सही और विवेक से कमाया और इस्तेमाल किया जाता है, गरीब अधिक पीडा का नुवव तब करते हैं, जब उन्हें लगता है कि बिन वजय के उनका बोज उन पर लाद दिया गया है गरीबी और भोगा शक्ति दुख या कहें पीडा के दो चरम पहलू है ये दोनों ही ऐस्व भाविक है मांसिक ऐसंतूलन का नतीजा है जब तक हम खुश स्वास्त और सम्रद नहीं होते तब तक हमारी सही अवस्था नहीं होती खुशी स्वास्थय और सम्रदी का हमारी परिस्थितियों के आंत्रिक और बाहरी स्थिति से तालमेल का ही परिणाम है जब हम शिकायत वे तिरिसकार करना बंद कर देते हैं और उस छिपे वे नियम को जो हमारे जीवन को संचालित करता है उसे ढूंडना शुरू करते हैं तब हम खुश, स्वस्थ और सम्रद होना शुरू कर देते हैं। और एक, जब हम अपने मन में उस संचालित करने वाले गटक को अपना लेते हैं, तब हम दूसरों पर अपने कश्ट का कारण होने का आरोप लगाना बंद कर देते हैं। और हम शशक्त और स्वस्थ विचारों को अंतरमन में बढ़ाने लगते हैं। हम परिस्तित्यों पर चिखना चिलाना बंद कर देते हैं, और इसलिए नियमित आत्म परिक्षन और आत्म विचलेशन की सरल परताल द्वारा इसे जाना जा सकता है। हम मूलबूत तोर पर अगर अपने विचारों को बदलते हैं, तो हम अपने जीवन की बहुतिक परिस्तित्यों में आई त्वरित बदलाव को देखकर आश्च्रेचकित रह जाएंगी। कभी-कभी हमें लगता है कि हम अपने विचारों को गुप्त रख सकते हैं, परंतु ऐसा नहीं है, वे जल्दी ही आदत में बदल जाते हैं और आदत परिस्तित्यों का रूप ले लेती हैं। बुरे और निमनस्तर के विचार आक्रोश और नशे की आदत बनाते हैं जो पीडा, कर्ष्ट और गरीबी का रूप लेते हैं। किसी तरह के भी विनाशकरी विचार अंसुल जी ठकाव आदतें बन जाती है जो ध्यान भंग करने वाली और वीपरीत परिस्थितियों का आकार ले लेती है। आरोप लगाने के यादत का रूप लेते हैं। परिस्तितियों का आकार लेती है साहस आत्म निर्वर्ता और निर्ने के विचार शशक्त और फल्दाई आदतों का रूप लेते हैं जो सफलता प्रचूरता और मुक्ति की परिस्तितियों को आकार देती है उर्जापूर्ण विचार सफाई पसंद वे उद्दमी आदतों को मृदूल वेक्षमा सील विचार मृदूलता की आदत का रूप लेते है, जो सुरक्षित वे स्वस्थ परिसित्यों को आकार देती है। प्रेम पूर्ण और निश्वार्थ विचार दूसरों के लिए श्वें को भूल जाने की आदत का रूप लेते हैं, जो निश्चित और स्थाई प्रचूरता वे सच्ची समरदी की परिश्चितियों को आकार देती हैं, लंबे समय तक एक ही तरीके की विचारदारा, चाहे व प्रटेक्स रूप से अवश्चे ही परिश्चितियों को आकर्शित कर सकते हैं, प्रकरती हमारे साथ है, हमारे अपने द्वारा काम करती है, जिससे की हम इन विचारों का आनंद उठा सकें, जिने हम पोशित करते हैं और एसे अवसर प्रस्थूत होते हैं, जो जल्दी ही अच्छे और प्रभावशली विचारों को सतैपर ले आते हैं, जैसे ही हम अपने नकारात्मक और विनाशकारी विचारों को त्यागते हैं, पूरा संसार हमारे प्रतिम मदूल हो जाता है, और हमारी मदद करने को तयार हो जाता है, जैसे ही हम अपने कमजोर और दूसित व कश्ट से नहीं गेरता है संसार हमारा बहूरूत दर्शी के लिडोस्कोप है और हरक्षन जिन विभिन रंगों को प्रस्तूत करता है वे हमारे सतत उबरते विचारों के अद्वुत चित्र हैं धन्यवाद हिंदि-audeobook.com आपका दिन शुब हो हेलो फ्रेंड्स हिंदि-audeobook में आपका स्वागत है अध्याई तीन शरीर और स्वास्थे पर विचार का प्रभाव एजे मैं थिंकेत रिटन बाई जिम्स एलन हमारा शरीर हमारे मन के आदेशों का आक्षर से पालन हमेशा एक सेवक की तरह करता है यह मन के हर क्रियक लापों का पालन करता है चाहे फिर वे सोच विचार कर चुने गए हो या स्वत्य प्रकट हुए हो मन के दूशित नकार आत्मक वे बुरे विचारों के कारण हमारा शरीर बिमार पड़ जाता है जिससे हम पतन की और अग्रसर होते हैं और अगर हमारे मन में खुश, सुंदर, स्वास्त और सकाराफमक विचार हैं तो इनके आग्या पर हमारा शरीर, सुंदर, सफल और योव और स्वास्ते की भी परिष्टितियों की तरह हमारे विचारों में जड़े होती है। रोग ग्रस्त विचार अपने लिए आपके शरीर को बिमार बना लेगे। समय समय पर हुई रिसर्च में यह पाया गया है कि डर के विचार व्यक्ति को उतनी ही जल्दी मार डालते हैं जितनी जल्दी एक बंदूग की बुलेट। वे लाखों लोगों को निरंतर इसी तरह धीरे धीरे मार रहे हैं। जो लोग किसी जानी पहचानी या अंजान बिमारी के डर में रहते हैं। बिमारी उन्हें देर सवेर अपनी पकड में लेही लेती है। बिमारी की यह चिंता जल्द ही पूरे शरीर को निरुदसाहित कर देती हैं और रोग को शरीर में प्रवेस करवाने के लिए इसे कमजोर बना देती है। नकारात्मक वे अशुद्ध विजार चाहे शरीरिक तोर पर प्रहार ने करे लेकिन नाड़ी मंडल पर नकारात्मक प्रवाव अवश्य डालते हैं और उन्हें कमजोर कर देते हैं। सुंदर, सकारात्मक, शुद्ध वे प्रसंद विजार शरीर को जोस और लवणने से सुसर जित करते हैं। शरीर नाजुक और ढलने वाला यंत्र है यह उन विजारों पर ततकाल प्रतिक्रिया करता है जो उस पर प्रवाव डालते हैं। आपके विजार करने की आदत के कारण विजार किये गए विजारों का प्रवाव आपके शरीर पर अवश्य पड़ता है। चाहे आपने अच्छे या बुरे पर विजार किया वो प्रवाव अवश्य पड़ेगा। जब तक लोग नकारात्मक विचारों को फैलाते ही रहेंगे तब तक उनमें अशुद और जहरिला रक्त बहता रहेगा। शुद्ध हरद्य और मनन से शुद्ध जीवन और शुद्ध शरीर उत्पन होता है। दुशित्वे नकारात्मक मन से दुशित्वे नकारात्मक शरीर वे जीवन ही उत्पन होते हैं विचार ही कर्म, जीवन और प्रक्टिकर्ण का स्रोत है स्रोत को अगर शुद्ध करेंगे तो सब शुद्ध हो जाएगा अच्छे स्वास्ते की चाहत में जो लोग भोजन का तरीका या शैली बदलते हैं यहे तब तक उनकी मदद नहीं करेगा जब तक वे अपने विचारों को नहीं बदल लेते हैं जब हमारे विचार शुद्ध होंगे तब हमें ऐशुद्ध भोजन की चाहा ही नहीं रह जाएगी जिनोंने अपने विचारों को शशक्त वैशुद्ध किया है उन्हें किसी भी हानिकार्ग जीव से डरने की आवशकता नहीं है स्वस्त विचार स्वस्त आदते मनाते हैं यदि आप शरीर को पूर्ण स्वस्त रखना चाहते हो तो अपने मन की रक्षा करो यदि आप अपने शरीर का नविनी करन करना चाहते हो तो मन को सुन्दर बनाओ तुर्भावना, इर्शा, निराशा, नकारात्मक्ता जो चेहरे पर खराब दिखती हैं, वे मुर्खता, पीडा और गमंड के कार्णूत्पन होती हैं। आप अवश्य ही किसी ने किसी ऐसे बुड़े चेहरे को जानते होंगे, जो तेजस्वी और एक छोटे बच्चे की तरह मुस्कुरहट के साथ चमक से भरा हुआ होगा। और एसे चेहरे भी आप अवश्य देखते होंगे, जो निराशा की जुर्रियों के कारण उम्र से पहले ही बुड़े दिखाई देने लगे होंगे। एक चेहरा खुशी वे सकारात्मक्ता का वे दूसरा चेहरा नकारात्मक्ता वे बुरे निराशा जनक विचारों का परिणाम है। एक शशक्त शरीर, चमकिला, खुश और शांत चेहरा तब तक ही रह सकता है, जब तक आप अपने मन में हर्ष, सर्भावना और शांत विचारों को आने की खुली चुट देते हो। बुजूर्ग लोगों के चेहरों पर साहनुबूती की जुर्या होती है, जो शशक्त और सुद्ध विचारों से बनती है, लेकिन बहुत से नकारात्मक भावनाओं द्वारा भी बनती है। इनमें हम तब तक फर्क नहीं कर सकते, जब तक उनके विचारों को नहीं जान लें, जिनोंने धर्म संगत जीवन जिया है, उनका जीवन एक अस्त होते सूर्या की तरह, शांतिपूर्ण, स्थब्ण और म्रदूल हो चुका होता है। हाल ही में मैंने एक दार्षनिक को उनकी मरत्यू सिया पर देखा, वो उम्र के अलावा बूड़े नहीं थे, उनकी मरत्यू उतनी ही मीठी और शांतिपूर्ण थी, जितना उनका जीवन था। शारेरिक विमारियों को दूर भगाने के लिए, खुश दिल विचारों से अच्छा कोई डोक्टर नहीं है। दुख और शोग की काली परचाई को हटाने के लिए, सदभावना जैसी तसल्ली देने वाली कोई चीज नहीं हो सकती। सदा दूसरों के बारे में बुरा सोचना, द्वेस रखना, शक करना और इरशा के विचार रखना एसा ही है जैसा स्वय निर्मित जेल में रहना। परन्तु सब के बारे में अच्छा सोचना, सब के साथ खुश रहना, धहरिये के साथ यह सीखना, कि उनमें केवल अच्छाई ही देखना, एसे निस्वार्थ विचार, स्वरक्योर ले जाते हैं, दिन प्रती दिन, हर प्राणी के प्रती शान्ती के विचार रखना, आप में अद्भूद शान्ती लाएंगे, धन्यवाद, हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम, आपका दिम शुब हो, जब तक कोई भी विचार, उदेश्य के साथ नहीं जोड़ा जाता, तब तक कोई भी प्रतिभा, पूर्ण उपलब्दी नहीं बनती, बहुत से लोग अपने उच्टम विचार, जीवन के सागर में दिशाहिन गती से बहने देते हैं, जीवन में विचारों की दिशाहिनता बहुत बूरी होती है, अगर जो लोग विपत्ती और विनाश से दूर रहना चाहते हैं, तो उनको इस प्रकार बहने से स्वें को रोक और ये सभी कमजोरी के लक्षन होते हैं ये ठीक वैसे ही ऐ सबलता, ऐ प्रशनता और कमी की और ले जाते हैं जैसे सोच समझकर आयोजित किय गए अपराद होते हैं क्योंकि कमजोरी शक्ति विक्षित करने के ब्रमाण में टिक नहीं सकती हमें एक न्याय संगत उदेश्य के बारे में विचार करना चाहिए, वै उसे यधार्थ बनाने के लिए कार्यसिल होना चाहिए, हमें अपने उधिश्य को विचारों के केंदर में रखना चाहिए, उधिश्य बनाते समय हमारी प्रकृति कैसी है, उसके अनुसार वह आध्यात्मित या फिर भौतिक लख्षय का परन्तु वहे जोड़ी हो, हमें उस उदेश्या पर द्रणता से अपनी विचार सकती को केंदृत करना चाहिए हमें इस उदेश्या को अपना उच्चतम कर्टव्य बनाकर उसकी प्रगती के लिए स्मे को समर्पित कर देना चाहिए वे अपने विचारों को ख्षनिक रूचियों, चाहतों और कल्पनाओं के पीछे नहीं भागने देना चाहिए यह आत्म सैयम का राजसी मार्ग है और विचार की सच्ची एकागरता है यदि हम बार-बार अपने उदेश्य को पाने में ऐसफल हो रहे हैं तो यह तब तक होता रहता है जब तक हम अपनी कमजोरी से उपर नहीं उठ पाते हैं और इससे हम चरित्र के सामर्थे को प्राप्त करते हैं वह सच्ची सफलता का मापधंड होता है वह यह भविशय के सामर्थे और विज्ये की नई शुरुरु अथोती है जिनका कोई महानुदेश्य नहीं होता है उन्हें अपने विचारों को कर्तव्य के अचूप प्रदर्शन पर केंद्रित करना चाहिए फिर चाहे उनका कारिय कितना ही छोटा क्यों नहीं दिख रहा हो केवल इसी तरीके से विचारों को एकत्रित करके केंद्रित किया जा सकता है वे संकल्प और उर्जा को विक्षित किया जा सकता है इसे सिद्ध करने के बाद एसा कोई भी लक्षे नहीं रहे जाता है जिसे प्राप्त नहीं किया जा सकता हो कमजोर आत्मा अपने कमजोरी को जानते हुए और इस सत्य में विश्वास रखते हुए कि सामर्थ्य, प्रेयतन और अभ्यास द्वारा विक्सित की जा सकती है वे तुरंत ही प्रियतन सील हो जाती है और प्रियतनों द्वारा सदा विक्सित होती रहती है और अंत में दिव्य रूप में शशक्त हो जाती है जैसे शारिरिक तोर पर कमजोर लोग सतर्क और धहर्यपूर्ण प्रशिक्षन द्वारा अपने आपको सशक्त बना सकते हैं वैसे ही कमजोर विचार वाले लोग सही सोच का अभ्यास करके अपने आपको सशक्त बना सकते हैं दिशाहिंता वे कमजोरी को दूर करके किसी भी उदेश्य के साथ सोचना उन सशक्त लोगों की स्रेणी में पहुंचना है जो की सफलता प्राप्ती के लिए एक मार्ग के रूप में पहचानते हैं और जो सब परिस्तितियों को अपने अनुकूल बनाते हैं और जिनके विजा करने का एक सीधा मार्ग बिना दाएंबाइं देखे तयार करना चाहिए अपने अंदर छुपेवे संस्य वे डर को शक्ती से निकाल फेंकना चाहिए ये वे विचेदक तत्व हैं जो प्रेतन की सीधी रेखा को तोड़कर उसे तिरचा एप्रभावी वे बेकार बना देते हैं संस्य और डर के भाव के विचारों से कभी कुछ भला नहीं हो सकता है वे हरदम ऐसा पलता की और ले जाते हैं उदेश्य और जा करने की शक्ती और सभी शशक्त विचार तब रुप जाते हैं जब मन में संस्य और डर के विचार घुच जाते हैं कुछ करने की इच्छा इस ज्ञान से उबरती है कि हम कुछ कर सकते हैं संस्या और भै ज्ञान के सबसे बड़े शत्रू है और वह है लोग जो उसे बढ़ावा देते हैं उन्हें मारते नहीं बलकि वे हर कदम पर निश्वल होते रहते हैं जिनोंने संस्या और भै पर विजय पाली है उन्होंने ऐस पलता को जीत लिया है उनका हर विजयार समर्ते से जुड़ा हुआ है और सभी परेशानियों का साहस के साथ सामना कर उन्हें बुद्धिमानी से वश्मे किया जा सकता है उनके उदेश शेवातारण के हिसाब से बोई जाते हैं और वे एसे फलफूल देते हैं जो समय से पहले नहीं गिर जाते हैं बिना किसी भैके उदेशे से जुड़ा हुआ विजयात रचनात्मक शक्ति बन जाता है वे जो यह जानते हैं वे तयार हैं बटकते विचारों और उतरते चरते समवेदनाओं की गठरी से जाता कुछ उचतम और सशक्त बनने के लिए जो यह करते हैं अपने विचारों को अपने उदेशे के साथ जोड़ते हैं वे अपनी मानसिक शक्ती के जागरुक और बुद्धि मानशाशक बन जाते हैं धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम आपका दिन शुब हो एजे मैन तिंकेत जेम्स एलन अध्याएव पांच उपलब्दी में विचार एक गटक हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम आप जो भी पाते हो या पाने में ऐसफल होते हैं तो यह सब आपके विचारों का सीधा सीधा नतीजा है इस न्याएपूर्ण व्यवस्तित संसार में जहां संतूलन की कमी विनास ला सकती है वहां व्यक्तिकत जिम्मेदारी अवश्य पूर्ण होनी चाहिए आपकी ताकत या कमजोरी सफलता या एसफलता जै या पराजय सुख या दुख जैसी कोई भी दसा केवल आपकी ही है किसी दूसरे की नहीं है जैसा आप सोचते हैं वैसे ही आप हो जैसा आप सोचते रहते हैं वैसे ही आप बन जाते हैं शशक्त लोग कमजोर लोगों की मदद तब तक नहीं कर सकते जब तक कमजोर लोग मदद लेने के लिए तयार नहीं होते जिस मजबूती को वे दूसरों में देखते हैं उन्हें अपने प्रेतनों के द्वारा उस सामर्थय को विक्सित करना होगा केवल और केवल हम खुद ही अपनी दसा को बदल सकते हैं दबाने वाले वैं दबने वाले वास्तों में अपने आपको सताने में सहयोगी होते हैं बलकि देखने में यह लगता है कि वे एक दूसरे को सता रहे है पूर्ण ग्यान करम के नियम को दबाने वाले की कमजोरी में और दबाने वाले की दुस प्रियुक्त शक्ती में देखता है पूर्ण प्रेम दोनों के कश्ट को देखकर किसी का भी हनन नहीं करता पूर्ण करुना दबाने वाले और दबने वाले दोनों को ही अपनाती है जिनोंने कमजोरी पर विजय पाली है और सभी स्वार्थी विचारों को त्याग दिया है जो नय तो अत्याचारी है और नय ही वे है जिन पर अत्याचार हो रहा है वे मुक्त है कुछ पाने से पहले जो चाए संसारिक वस्तुए हो हमें अपने विचारों को अति भोगवादी होने से उपर उठाना चाहिए हमें सफलता पाने के लिए सभी स्वार्थों को नहीं तो कुछ को तो छोड़ना ही होगा अगर हमारे सभी विचार भोगवादी हैं जिस से हम ने तो ठीक प्रकार से सोच सकते हैं और ने ही ठीक योजना बना पाते हैं, इसलिए हम ज्यादातर क्षेत्रों में ऐसभल होते हैं। हमने अभी तक अपने विचारों को प्रभावशाली तरीके से नियंतिरित नहीं किया है और इसलिए हम गंभीर जिम्मेदारियों को अपनाने के योगय नहीं होते हम ने तो अकेले कोई कारिय करने में सोतंत्र हैं और ने ही अकेले खड़े रहने में हमने जो विचार चुने ह हम उनके द्वारा सीमाबद हैं बिना त्याग के ने तो प्रगती हो सकती है ने कोई उपलब्धी मिल सकती है वे हमारी संसारिक सपलता इस बात के सीधे अनुपात में होगी कि हमने किस हद तक स्वार्थी भोगाशक्त विचारों पर काबू पा लिया है और अपने मन को अपनी योजनाओं के विकास और अपने संकल्प और आत्म विश्वास को सशक्त करने में लगाया है हम जितनी उच्चता अपने विचारों में लाएंगे उतने ही ज़्यादा धर्म संगत, सही और आदर्श्वादी हम बन पाएंगे और उतनी ही ज्यादा हमारी सफलता होगी वे हमारी उपलवतियां उतनी ही अधिक आशिरवादिप वे स्थाई होगी लोभी, बेईमान वे दूस्ट इनसान का साथ ब्रमांड कभी नहीं देता लेकिन सरसरी तोर पर लग सकता है कि ये सा हो रहा है वे है इमानदार, उदार हर्दे वे पुन्यात्मा की मदद करता है समस्त योगों के महान शिक्षकों ने यह अलग-लग तरीके से दुनिया को बताया है कि इसको जानने वे सत्या साबित करने के लिए आपको विचारों को उच्च करके अपने आपको पुन्यात्मा बनाने में कारियरत रहना है बोध्धिक उपलब्दियां ज्यान की खोज या जीवन और प्रकर्टी में सुंदरता वे सत्य की खोज में अरपित विचारों का नतिजा है एसी उपलब्दियां कई बार महतव कांक्षाओं वे अभिमान से जोड़ी जा सकती है परंतु वे इन विसेस्ताओं का परिणाम नहीं है वरने लंबे और कठिन परिशरम का वे शुद्ध और निश्वार्थ विचारों का सो भाविक नतिजा है अध्यात्मिक उपलब्दियां पवित्र महतव कांक्षाओं की सिद्धी है जो लोग लगातार पुन्य वे उच्च विचारों की भावना रखते हैं जो उन सब पर चिंतन करते हैं जो शुद्ध वे निश्वार्थ हैं सूर्य और चंद्र की पूर्णता की तरह अवश्य ही अपने चरित्र में पुन्यात्मावे ज्यानी बनते हैं और एक प्रभाव शाली और धनी स्थिती तक उपर पहुंसते हैं हम संसार में उच्च सफलता पा सकते हैं और अध्यात्मिक लोक में भी उच्छ स्थिति तक उठ सकते हैं और दमभी, स्वार्थी वैदूसित विचारों को अपने में समा कर हम कमजोर और दुर्भग्य शालिश्थिति में गिर सकते हैं। सही विचार द्वारा प्राप्त विजे को केवल सार्थकता द्वारा ही बनाई रखा जा सकता है। जब सफलता मिलना तै होता है तो बहुत से चूप जाते हैं और सिग्र ही ऐ सफलता को चकते हैं। समस्त उपलब्दियां चाहे व्यापार, बोधिक या अध्यात्मिक जगत में हो निश्चित रूप से निर्देशित विचारों का फल है और उसी नियम के अधीन है और उसका वही तरीका है। फर्क सिर्फ प्राप्ति के लक्षे में है। वे जिने बहुत कम मिलता है, उन्हें तोड़ा त्याग भी करना चाहिए। और जो ज़्यादा प्राप्त करते हैं, उन्हें ज्यादा त्याग करना चाहिए। स्वपन देखने वाले इस संसार के मसीहा हैं, जिस तरह से द्रश्य जगत, एद्रश्य द्वारा पोशित है, उसी तरह मानवता सभी परिक्षाओं, गल्तियों और कष्ट में उसके योगी स्वपन देखने वालों की सुन्दर परीकल्पनाओं द्वारा पोशित होती है। मानवता अपने स्वबंद रष्टाओं को भूल नहीं सकती वे उनके आधर्षों को एसे ही फीका पड़कर मर जाने नहीं दे सकती वहे उनमें रहती है वहे उन्हें वास्त्विक्ताओं जैसा मानती है जैसे की एक दिन वहे उन्हें देखेगी और जान पाईगी संगीतकार, मूर्तिकार, चित्रकार, कवी, पैगंबर, रिशी ये जगत के परे की दुनिया के बनाने वाले हैं स्वरग के सिल्पकार हैं यह जगत सुन्दर है क्योंकि ये इसमें रहते हैं उनके बिना श्रमकारी मानोता मिट जाएगी जो अपने हरद्य में एक सुन्दर परिकल्पना को वै उच्च आदर्स को संजोते हैं एक दिन उसे साकार कर पाएंगे कोलंबस ने एक दूर देश की कल्पना को संजोया था और उसने उसे खोज निकाला कोपरनिकस ने संसारों की अनेकता और एक विस्तरत ब्रमांड के होने की परिकल्पना को पोशित किया था और उसने उसे प्रकट भी किया भगवान बुद्ध ने निश्क लंक सुन्दर था और पूर्ण शान्ति के अध्यात्मिक जगत की परिकल्पना को संजोया था और उन्होंने उसमें प्रवेस भी किया अपनी परिकल्पनाओं को पोशित करो अपने आदर्सों को पोशित करो तुम्हारे हरदय में जो संगीत उमड़ता है मन में जो सुन्दरता रूप लेती है तुम्हारे सुक्षमतम विचारों को जो खोबसूरती लपेटती है उसे पोशित करो क्योंकि उन सब में से हर्षपूर्ण परिष्थितियां और स्वर्ग पूर्ण वातवन पन पेंगे और बढ़ेंगे यदि तुम इनके प्रती सच्चे रहो तो तुम्हारे संसार का अंतत्य निर्मान होगा चाहने से तुम पाओगे आकांक्षा रखने से प्राप्त करोगे क्या हमारी निम्नतम इच्चाओं को संतूष्टी का पूर्ण माप मिले और हमारी सुर्दतम आकांक्षाएं पोर्षण की कमी से नष्ट हो जाएं ब्रह्मान ये नियम ऐसा नहीं है एसी दसा में चीजों को प्राप्त नहीं किया जा सकता मांगो और तुम्हें मिल जाएगा उच्च स्वपन देखो और जैसे तुम स्वपन देखोगे तुम वैसे बन जाओगे तुम्हारी परिकल्पना उसका वचन है जो तुम एक दिन बन जाओगे तुम्हारे आदर्ष उसकी भविश्य वानी है जिसे तुम अंत में परदा उठा कर देख सकोगे मानव उपलब्दियां सबसे पहले और लंबे समय तक एक स्वपन थी ओक का वरक्ष मंजू फल में छिपा होता है चिडिया अंडे में पलती है और आत्मा की उच्चतम परिकल्पना में जागरत देवदूद चलते हैं सोपन वास्विक्ता के बीज है तुम्हारी परिस्तितियां हो सकता है प्रतिकूल हो परंतु वे एसा लंबे समय तक नहीं रहेंगी यदि तुम एक आदर्श को मन में रखकर उसे पाने के लिए जीजान लगा दो बाहर शांत खड़े रहे कर तुम अंतर में यात्रा नहीं कर सकते एक यूवती है और एक यूवक है दोनों ही गरीबी और काम के बोज़ दले दवे हुए हैं लंबे समय तक एस्वस्त वातावर्ण वाली वर्क्शोप में बंद, एसिक्षित और सभी प्रकार की सिष्टताओं से कोशों दूर परंतु दोनों ही बेहतर जिंदगी के सपने देखते हैं और वे बुद्धी, क्रपा, सिष्टता और सुंदरता की कलपना करते हैं वे मानसिक तोर पर एक आदर्श जीवन परिस्टी की कलपना करते हैं एक विस्तरत सुतंतरता की परिकल्मना करते हैं और एक बड़ी आकांक्षा उन पर हावी हो जाती है व्याकुल्था उन्हें करम करने के लिए उपसाती है और वे अपने खाली समयवे साधनों को चाहे वे अभी कम है अपने सोही शक्तियों और साधनों के विकास में लगाते हैं शिक्र ही उनके मन इतने परिवर्टित हो जाते हैं कि वह वरक्षाप उन्हें बांद कर नहीं रख पाती है उनकी सोच से वह इतनी बेमेल हो जाती है कि वह उनके जीवन से वैसे ही बाहर हो जाती है जैसे कोई कपड़ा उतार कर फेंक दिया जाता है जैसे जैसे उनके लिए वे अउसर बढ़ते जाते हैं जो कि उनकी विस्तरत होती शक्तियों के कार्यक्षेत्र को समा सके वे उससे हमेशा के लिए बाहर निकल जाते हैं सालों बाद हम उन्हें फिर देखते हैं बहुत ही विशिष्ट तरीकों में हम उन्हें मन की कुछ एक शक्तियों के अधिकारी पाते हैं, जिनके प्रियोग से वे दुनिया भर पर प्रभाव और लगबग एप्रतिम समर्थे से शाषन करते हैं, वे अपने हाथों में विशाल जिम्मेदारियों के सुप्रों को थामे हैं, वे बोलते हैं और जीवन रु संख्य जीव गूमते रहते हैं, उन्होंने अपने योवन की परिकल्पना को पा लिया है, वे अपने आदर्शों से एक हो गए हैं, और तुम भी, नोजवान पाठक, अपने हर्दे की परिकल्पना को पाओगे, व्यर्ति इच्छा को नहीं, चाहिए वह ओची हो, या सुन आया है, वह तुम पाओगे, ने ज्यादा, ने उससे कम, तुम्हारे वर्तमान का वातावार्ण, चाहे कैसा भी क्यों नहीं हो, तुम्हारे विचारों, तुम्हारी परिकल्पना, तुम्हारे आदर्श, तुम्हारे आदर्श द्वारा, तुम या तो गिरोगे, वैसे ही या पिर उठोगे तुम अपने नियंत्रित इच्छाओं जितना छोटे बन जाओगे या तुम अपनी प्रबल अभिलाशाओं जैसे महान बन जाओगे स्टेंटन क्रिक हम डेविस के सुंदर शब्दों में तुम बही खाते संबाल रहे हो और तुम अभी उन दर्बाजों से बाहर निकलते हो जो इतने समय से तुम्हें लगता था कि तुम्हारे आधर्शों के लिए रुकावड थे और अपने आपको श्रोताओं के सामने पाते हो पेना भी भी तुम्हारे कान पर अटका है उंगलियों पर शाही की दब्बे हैं और तभी उसी क्षण में तुम्हारे अंतर में प्रेणा की वर्षा होने लगती हैं तुम बक्रियों को चरा रहे होते हो और शहर में घूमते होए पहुंच जाते हो फटे मूं देहाती की तरह और आत्मा के निर्वह मार्ग दर्शन में तुम्हे गुरू के आशरम में पहुंच जाते हो और एक समय के बाद वे कहते हैं तुम्हे सिखाने के लिए मेरे पास और कुछ नहीं है अब तुम स्वें गुरू बन गए हो जो थोड़े समय पहले तक बक्रियां चराते नै कि स्वें चीजों को भाग्य, किस्मत और सयो के बारे में बात करते हैं। ऐसा वलताओं और संगर्ष को नहीं देखते जो इन स्त्री पुरूसों ने अनुभव पाने के लिए सहर स्विकारा है उन्हें इनके द्वारा किये गई त्याग का साहसिक प्रेतन का और विश्वास जिसे उन्होंने अपनाया है का जरासावी ध्यान नहीं है जिससे कि वे अ लंद्य दिखने वाले लक्षे को प्राप्त कर सकें और अपने हरद्य की परिकल्पना को पा सकें उन्हें मन के अंधकार और दिल के तूटने का कोई ऐसास नहीं होता उन्हें केवल प्रकाश और प्रसंता दिखती है और वे उसे भाग्य कहते हैं वे लंबी और कठिन यात्रा नहीं देखते, केवल सुखी परिणाम को देखते हैं, और वे उसे सद भग्य कहते हैं, वे प्रक्रिया को नहीं समझते, केवल नतीजा देखते हैं, और उसे संयोग कहते हैं. हर मानव कारिया में प्रियतन है और फल भी है, और प्रियतन कितना सशक्त है, इसे फल से मापा जाता है, यह कोई संयोग नहीं है, कहे जाने वाले उपहार, शक्ती, बहुतिक, बहुत धिक और अध्यात्मिक अधिकार प्रियतन के हैं, वे पूर्ण किवे वे विचार हैं, प् तुमने अपने हर्दे में विराजित कर रखा है उससे तुम अपने को बनाओगी और यही तुम बन जाओगी धन्यवाद hindi-audiobook.com आपका दिन शुब हो एजे में थिंकेत जेम्स एलन अध्याई साथ प्रशान्ती hindi-audiobook.com मन की शान्ती ज्यान का एक फुंदर मनी है वह आत्म सय्यम के लंबे और धहर्य पूर्ण प्रयतन का नतीजा है उसकी उपस्तिती परिपक्व अनुभव का और नियम वे विचारों के उच्छ ज्यान वे कारिय कलाप का चिन्ने है हम उसी मात्रा में शान्त होते हैं जितना हम विचार विक्षित अस्तितों के रूप में सुवे को समझते हैं क्योंकि एस आग्यान विचार के फल्स रूप निश्चित ही दूसरों को समझने की ख्शम्ता रखता है और जैसे हम सही समझ को विक्षित करते हैं और कारण वे प्रभाव के आधार पर आंतरिक भावनाओं वे वीचारों को अधिक स्पष्टता से समझते हैं, हम चीकते चिलाते नहीं और चिंतित वे दुखी नहीं होते हैं, हम संतुलित, वचनबत और शांत रहते हैं। वे लोग जो शांत हैं जिनोंने स्मय को नियंतरित करना सीखा है, जानते हैं कि स्मय को दूसरों के माफिक कैसे बनाया जाए और ये दूसरे बदले में शांत लोगों की अध्यात्मिक सामर्थय का सम्मान करते हैं और यह सोसते हैं कि उससे सीख सकते हैं और उस पर भरोसा कर स जितने अधिक प्रशान्त हम बन जाते हैं उतनी अधिक हमारी सफलता हमारा प्रभाव वै अच्छाई के लिए हमारा सामर्थ होता है। शान्त लोगों को सदा सम्मान मिलता है वै उनसे प्यार किया जाता है। वह चरित्र की विशिष्टता जिसे शान्तता कहते हैं संस्कृति का आखरी सबक है। वह जीवन का फूलना है आत्मा का फलना है वह ज्यान की तरह मुल्यवान है और उसकी सोने से भी ज़्यादा कामना करनी चाहिए। हाँ उतकरष्ट सोने से भी ज्यादा पैसे को पाने की चाह कितनी तुछ लगती है जब उसकी तुलना एक शान्त जीवन जो सत्य के सागर में लहरों के नीची आंदी तुफान की पहुंच से परी शाश्वत शान्ती में बसता है। हम एसे कितने ही लोगों को जानते हैं जो अपने जीवन को एपरिये बना लेते हैं, जो अपने विस्पोटक गुसे के कारण वह सब जो मधूर और सुन्दर है उसे तबाह कर देते हैं, जो अपने चरित्र की सिष्टता का नाश कर देते हैं और मन मुटव पैदा कर देते ह यह एक प्रशन है कि क्या बड़ी मात्रा में लोग अपने जीवन को तबाह नहीं करते हैं और क्या वे ना समझी और आत्मनियंतरन की कमी के कारण अपने जीवन की खुशियों को मार नहीं देते हैं हम अपने जीवन में एसे कितने कम लोगों से मिलते हैं जो शान्त होते हैं जिनमें अद्वुत सिष्टता होती है जो कि एक परिपक्व चरित्र की विशेस्ता है हाँ ए नियंतरित गुस्थे से मानोता आवेश में आती है ए नियंतरित दुख से उत्तेजित हो जाती है व्यग्रता और सहियम से प्रभावित होती है केवल वे ज्यानी जिनके विचार नियंत्रित वे शुद्ध हैं आत्मा की तेज हवाओं और तूफानों वे हवा को काबू में ला सकते हैं तूफान में डावाडोल आत्मा चाहे तुम कहीं भी क्यों ने हो चाहे किसी भी परिष्थितियों में क्यों ने रहते हो यह जानती है कि जीवन के समुंदर में पवित्तरता के द्वीप मुस्कुरा रहे हैं और तुम्हारे आदर्शों का उजला किनारा तुम्हारे आने का इंतजार कर रहा है विचारों की पतवार को अपने हाथों में कसकर पकड़ कर रखो तुम्हारी आत्मा के जहाज में प्रबल स्वामी आराम करता है वह केवल सोता है उसे जगाओ आत्मनियंत्रन सामर्थ्य है सही विचार स्रेष्टता है शांतता शक्ती है अपने हर दैसे कहो, शान्त रहो, स्थिर रहो धन्यवाद, हिंदी ओडियो बुक टोट कॉम, आपका दिन शुब हो